तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2015 में आई मूवी Aligarh को। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 7.8 आउट ऑफ 10, जो कि मूवी के हिसाब से काफी कम है, क्योंकि जितनी अच्छी ये मूवी है उस हिसाब से कम से कम 9 आउट ऑफ 10 रेटिंग तो मिलनी ही चाहिए थी। लेकिन हम समझ सकते हैं कि ऑडियंस को अच्छी चीजें जल्दी पसंद नहीं आती, शायद इसीलिए इस मूवी को इतनी कम रेटिंग मिली है। जल्द ही मैंने एक ऑडियंस पोल डाला था जिसमें कि मैंने आपको तीन ऑप्शन दिए थे और आप लोगों ने तीसरे ऑप्शन को ज्यादा वोट दिए, जिसमें कि लिखा हुआ था कि जो मेरे मन में है वो मूवी। तो ये मूवी मेरे मन में थी एक्सप्लेन करने के लिए और मर्दानी टू इसके बाद आ जाएगी। मैं मूवी को एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। और जिन्होंने सब्सक्राइब करा हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए, मैं आपके लिए वीडियोस लाता रहूंगा। और अगर आप मेरे थोड़ा और करीब आना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मूवी की शुरुआत में हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नाम रामचंद्र सीरस होता है और वो रात के अंधेरे में रिक्शे में बैठकर अपने घर की ओर जा रहा होता है। सीरस Aligarh मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मराठी प्रोफेसर होता है और वो यूनिवर्सिटी द्वारा मिले मकान में रहता था। घर आ जाने पर हम देखते हैं कि सीरस अपने कमरे की ओर जाने वाली सीढ़ियों पर चढ़ने लग जाता है और उसका सामान लेकर रिक्शा वाला भी उसके पीछे पीछे जाने लगता है। तभी थोड़ी देर बाद वहां पर दो आदमी आते हैं, एक के हाथ में डंडा होता है और दूसरे के हाथ में कैमरा होता है और दोनों ही सीरस के घर की ओर जा रहे होते हैं। थोड़ी देर बाद सीरस के कमरे से काफी शोरगुल की आवाज आना शुरू हो जाती है और ऐसा फील होता है कि जैसे वो दो आदमी सीरस को मार रहे हों। थोड़े समय बाद हम देखते हैं कि सीरस नग्न अवस्था में बैठे रो रहा होता है और ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि उसके साथ उन दो आदमियों ने कुछ बहुत गलत किया हो। अब सीन यहाँ से शिफ्ट होकर हमें एक लड़के को दिखाया जाता है जिसका नाम दीपू होता है और वो एक न्यूज चैनल में असाइनमेंट डेस्क पर काम करता था। वो अपना काम कर ही रहा होता है कि तभी वो एक खबर पढ़ता है कि Aligarh में गे होने की वजह से एक प्रोफेसर को सस्पेंड कर दिया गया। ये खबर पढ़ने पर उसे ये एहसास होता है कि ये खबर बहुत अलग है जो कि ब्रेकिंग भी बन सकती है और तब वो सोचता है कि वो इस न्यूज को कवर करेगा क्योंकि वो आम दिनों की खबरों से काफी अलग न्यूज थी, क्योंकि किसी के गे होने पर उसको काम से सस्पेंड कर देना ये बहुत ही बड़ी और सोच में डालने वाली बात थी। दीपू अपने सीनियर के पास जाता है और उन्हें ये खबर की जानकारी देते हुए बताता है कि एक प्रोफेसर के घर में दो टीवी जर्नलिस्ट जबरदस्ती घुस गए और प्रोफेसर को एक रिक्शा वाले के साथ मेल जोल करते हुए देखकर उनकी वीडियो बना डाली और जब ये बात सब जगह फैली तो यूनिवर्सिटी ने प्रोफेसर को सस्पेंड कर दिया। ये जो केस हुआ है वो काफी बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी बन सकती है, तो मुझे इस केस की रिपोर्टिंग करने के लिए भेज दो।
दीपू की सीनियर उसकी पूरी बात सुनते हुए उसे इस न्यूज को कवर करने के लिए मना कर देती है और किसी और को भेजने को कहकर चली जाती है। अब हम देखते हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बाहर कई लोग प्रोफेसर सीरस का पुतला लेकर उनके खिलाफ नारे लगा रहे होते हैं और उस नारेबाजी में ऐसा आक्रोश भरा दिख रहा होता है जैसे कि प्रोफेसर सीरस ने कोई बहुत ही बड़ा अपराध कर डाला हो। अब इसके बाद हमें प्रोफेसर सीरस को दिखाया जाता है जिनके साथ उनके मित्र श्रीधरन बैठे होते हैं, जो कि वो भी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ही थे। श्रीधरन सीरस से कह रहा होता है कि तुम यूनिवर्सिटी को एक लेटर लिख दो कि उस रात जो भी हुआ था उसके लिए तुम शर्मिंदा हो, तो शायद तुम्हारा सस्पेंशन रुक जाए। सीरस को पता था कि उस रात जो भी हुआ था वो आपसी सहमति से हुआ था, लेकिन फिर जो घटना हुई उस वजह से अब हर कोई उसे अपराधी के नजरिए से देखे जा रहा था, इसीलिए मजबूरन उस पल को अपराध मानकर उसे माफीनामा लेटर लिखना ही पड़ता है। सीरस की फैमिली नहीं थी, वो अकेला ही अपने घर में रहता था और ऐसे ही अपनी जिंदगी गुजारते आ रहा था। लेकिन उस रात के बाद से उसकी जिंदगी में इतना तूफान सा आ गया था, लेकिन फिर भी उसका साथ देने वाला कोई भी नहीं था। एक रात घर पर अकेले बैठे हाथ में दारू का ग्लास लिए सीरस लता जी के गाने को सुन रहा होता है। गाने का नाम होता है आपकी नजरों ने समझा प्यार के काबिल मुझे। जैसे जैसे इस गाने के बोल आगे बढ़ते जा रहे होते हैं वैसे वैसे सीरस गाने को फील करते जा रहा होता है और धीरे धीरे उसकी आंखों में नमी सी दिखाई देने लग जाती है। वो अपने दर्द को बताना तो चाहता था, लेकिन उस दर्द को बांटने के लिए उसके पास कोई भी नहीं था और जो था उसी के चलते आज वो सबके सामने अपराधी बन चुका था। अब हम देखते हैं कि दीपू अपनी सीनियर के पास फिर से जाता है और Aligarh जाकर न्यूज स्टोरी कवर करने के लिए कैसे भी करके उसे मना ही लेता है। अब दीपू अपने दोस्त के साथ Aligarh यूनिवर्सिटी पहुंच जाता है और प्रोफेसर सीरस की तलाश करने लग जाता है, लेकिन उसे वहां प्रोफेसर नहीं मिलते। लोगों से पूछते हुए दीपू को प्रोफेसर का घर मिल ही जाता है, लेकिन उनके घर पर ताला लगा होता है। शाम होने पर जब प्रोफेसर घर आते हैं तो दीपू उनको रास्ते में ही मिल जाता है और काफी अच्छे से बर्ताव करते हुए उनसे बात करने लगता है। प्रोफेसर को लगता है कि दीपू यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है तो वो भी उससे अच्छे से बात करते हैं। तभी दीपू उनकी मदद करते हुए उनके कमरे के अंदर भी दाखिल हो जाता है। इससे पहले कि दीपू सीरस से कुछ पूछ पाता कि तभी दीपू का दोस्त नीचे से ही फोटो खींचने लग जाता है और तब सीरस को समझ आ जाता है कि दीपू कोई स्टूडेंट नहीं बल्कि एक पत्रकार है। अब पत्रकारों की वजह से ही सीरस की लाइफ एकदम से खराब हो गई थी, तो ये जानने के बाद सीरस एक छाता लेकर आता है और उसी से हड़काते हुए दीपू को तुरंत ही घर से भगा देता है। अब अगले दिन दीपू Aligarh यूनिवर्सिटी जाता है जहां पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई होती है और वहीं पर यूनिवर्सिटी के हेड बता रहे होते हैं कि प्रोफेसर सीरस जो काम करते हुए पाए गए हैं उसके चलते उनको यूनिवर्सिटी के तरफ से मिले मकान को खाली करने का नोटिस भेजा जा रहा है, क्योंकि अब वो यूनिवर्सिटी का हिस्सा नहीं है। वहीं पर बैठा दीपू खड़े होकर सवाल करता है कि जो दो लोग बिना परमिशन के घर में घुसे थे उनके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही। इस सवाल पर यूनिवर्सिटी का हेड ज्यादा कुछ नहीं कह पाता और वहां से चला जाता है। दीपू के बगल में बैठे फिलोसफी के प्रोफेसर ताहिर इस्लाम उसकी तारीफ करते हुए कहते हैं कि तुमने जो सवाल उठाया है वो शायद ही कोई और रिपोर्टर उठा पाता।
अब हम देखते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का एक आदमी आकर सीरस के घर की बिजली कटवा रहा होता है। सीरस उसे रोकने की कोशिश करता है और कहता है कि अभी मेरे पास सात दिन का वक्त है इस घर को छोड़ने के लिए, तो उससे पहले ही बिजली क्यों काटी जा रही है। आदमी कहता है कि अब सिर्फ चार घंटे ही बिजली मिलेगी और आपको जिससे कंप्लेन करनी है, जहां भी बताना है बता दीजिए। प्रोफेसर सीरस के साथ जो बदसलूकी की जा रही थी वो कोई नॉर्मल बात नहीं थी, बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे ये सब करने के पीछे किसी की साजिश हो और किसी के कहने पर ही सीरस को परेशान किया जा रहा हो। अब हम देखते हैं कि दीपू प्रोफेसर ताहिर के पास बैठा होता है और प्रोफेसर उसे बता रहे होते हैं कि अब एयू में बस राजनीति ही भरी पड़ी है। एक जमाने में जहां डिबेट्स करके मसलों को सुलझाया जाता था, वहां अब खून खराबे में सब उलझ रहे हैं और ऐसा भी हो सकता है कि प्रोफेसर सीरस के साथ जो हो रहा है वो एयू की राजनीति का ही नतीजा हो। अब इसके बाद दीपू प्रोफेसर सीरस से मिलने के लिए दोबारा से उनके घर जाता है तो देखता है कि प्रोफेसर अपने घर की बिजली का कनेक्शन सही कर रहे होते हैं। दीपू सीरस की मदद करते हुए उनके घर की कटी हुई बिजली को सुधार देता है और ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे दीपू सीरस की जिंदगी में एक रोशनी बनकर आया हो। अब सीरस दीपू पर गुस्सा नहीं होता और उसे अपने घर के अंदर आने देता है और फिर उसी के सामने हाथ में शराब से भरा ग्लास लिए बैठ जाता है। दीपू कहता है कि मैं आपसे ये नहीं जानना चाहता कि उस रात क्या हुआ था, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि उस रात जो दो लोग आपके घर में जबरदस्ती घुस आए वो बहुत ही गलत था। प्रोफेसर सीरस कहते हैं कि जो कुछ भी हुआ था उसमें एयू के कुछ लोगों की साजिश थी। मैं यहाँ वालों के लिए एक आउटसाइडर हूँ, उर्दू बोलने वाले शहर में मराठी सिखाता हूँ, शादीशुदा लोगों के बीच अकेला रहता हूँ। इसके बाद भी मुझे लिंग्विस्टिक डिपार्टमेंट का चेयरमैन बना दिया गया। जनवरी के लास्ट में एक प्रोफेसर ने मुझे धमकी दी थी कि वो मुझे ज्यादा दिन तक चेयरमैन की कुर्सी पर टिकने नहीं देगा और फिर कुछ दिन बाद ये सब हो गया। दीपू उनसे पूछता है कि उस रात वो दो लोग कौन थे जो घर में घुस आए थे और वो लोग आखिर कमरे में आए कैसे। सीरस बताता है कि उस रात मैं और मेरा फ्रेंड साथ में बेड पर लेटे हुए थे, तभी दो लोग बेडरूम में घुस आए। एक ही हाथ में डंडा था तो वो मुझे और मेरे दोस्त को मारने लगा और दूसरा आदमी उसी अवस्था में हमारी वीडियो बनाने लगा। उन लोगों ने हमारे कपड़े भी छीन लिए और मैं चिल्लाता रहा कि मेरे दोस्त को मत मारो, लेकिन उन लोगों ने मेरी एक भी नहीं सुनी। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ चार लोग और आए जो कि यूनिवर्सिटी के ही प्रोफेसर थे। दीपू इसके आगे भी जानने की कोशिश करता है पर प्रोफेसर उस पल को याद करके फिर से सहम जाते हैं और फिर कुछ भी नहीं कह पाते। अब जैसे Aligarh यूनिवर्सिटी के बाहर प्रोफेसर सीरस के खिलाफ नारेबाजी चल रही थी, वैसे ही दूसरी तरफ एक और काफिला तैयार हो गया था जो कि प्रोफेसर सीरस के साथ था और उनके सपोर्ट में खड़े होकर इंसाफ दिलाने के लिए नारेबाजी कर रहा था। इन्हीं ग्रुप्स के कुछ हेड सीरस के पास जाते हैं और उनसे Aligarh यूनिवर्सिटी के खिलाफ केस लड़ने के लिए कहते हैं ताकि जो इल्जाम उन पर लगा है वो हट पाए और सस्पेंशन भी रुक जाए।
वो सीरस को बताते हैं कि आपको इंसाफ दिलाने के लिए तीस हजार से भी ज्यादा लोगों ने अपनी आवाज उठाई है, तो उनके लिए तो आपको लड़ना ही चाहिए और आपके केस को देश के जाने माने एडवोकेट विजय ग्रोवर लड़ना चाहते हैं। प्रोफेसर सीरस उनकी बातों को सुनने के बाद एयू के खिलाफ केस लड़ने के लिए हाँ कर देते हैं। अब सात दिन पूरे हो गए थे तो अब प्रोफेसर को अपना मकान खाली करना पड़ता है। अब हमें कोर्ट का सीन दिखाया जाता है जहां हम देखते हैं कि Aligarh यूनिवर्सिटी की तरफ से लड़ रही एडवोकेट कहती हैं कि हर बड़ी यूनिवर्सिटीज के अपने रूल्स होते हैं, तो वैसे ही रूल्स एयू के भी रहे होंगे और उन्हीं रूल्स को प्रोफेसर सीरस ने तोड़ा है और अपने इस घिनौने व्यवहार की वजह से शिक्षक कौम की छवि को भी कलंकित किया है। यहाँ विक्टिम प्रोफेसर सीरस नहीं बल्कि Aligarh यूनिवर्सिटी है, क्योंकि कलंक तो यूनिवर्सिटी पर लगा है और मिस्टर सीरस को सस्पेंड करके Aligarh यूनिवर्सिटी ने अपने नियमों का पालन किया है और नियम पालन करना कोई गलत बात नहीं है। अब एडवोकेट विजय कहते हैं कि Aligarh यूनिवर्सिटी ने अपने बनाए रूल्स को फॉलो किया है, संविधान के रूल्स को नहीं। आर्टिकल 21 में क्लियरली बताया गया है कि देश के हर नागरिक को समान रूप से एकता और मर्यादा का हक है और 8 फरवरी की रात को हमारे क्लाइंट से संवैधानिक हक छीन लिया गया। उस रात दो लोग जबरदस्ती प्रोफेसर सिराज के घर में घुस गए और उनके प्राइवेट मूवमेंट में उन्हें फिल्माया गया। उसके थोड़ी देर बाद वहां पर यूनिवर्सिटी के बाकी प्रोफेसर भी आ गए और वहां जो हो रहा था उसे वो रोक सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। फिर अगले दिन उन दो जर्नलिस्ट के खिलाफ रिपोर्ट करने के बजाय सीरस को ही सस्पेंड कर दिया गया और उनसे उनका घर भी छीन लिया गया। मेरे क्लाइंट को रिटायर होने में सिर्फ तीन महीने ही बचे थे, लेकिन बड़ी बेरहमी से Aligarh यूनिवर्सिटी ने उनके संवैधानिक हक को छीन लिया। इसलिए मैं अपील करता हूं कि प्रोफेसर सीरस का सस्पेंशन वापस लिया जाए और इनका मकान भी वापस मिले। अब कटघरे में एक प्रोफेसर को बुलाया जाता है जो कि बताता है कि हमें पता चला था कि यूनिवर्सिटी के अंदर कोई शूटिंग चल रही है और जब हम वो देखने गए तो शॉक हो गए। हमने देखा कि प्रोफेसर सीरस एक रिक्शा वाले के साथ बिना कपड़ों के बेड पर थे। फिर हमने जब वो वीडियो टेप देखा तो एकदम शर्मसार हो गए क्योंकि वो काफी घिनौना था। यूनिवर्सिटी के अंदर होमोसेक्सुअलिटी को प्रैक्टिस करना हराम माना जाता है, इसलिए यूनिवर्सिटी के रूल्स के हिसाब से प्रोफेसर के साथ सही किया गया। अब एडवोकेट विजय कटघरे में खड़े प्रोफेसर से सवाल जवाब करते हुए उसकी बातों को गलत साबित करने में लगे होते हैं, लेकिन तभी प्रोसिक्यूशन एक लेटर दिखाती है जो कि वही लेटर था जो प्रोफेसर सीरस ने अपने दोस्त प्रोफेसर श्रीधरन को लिखकर दिया था। अब यहाँ पर केस का झुकाव थोड़ा Aligarh यूनिवर्सिटी की तरफ हो जाता है क्योंकि लेटर में सीरस ने माफीनामे के तौर पर अपनी गलती कबूल करी थी जो कि अब एयू उनके खिलाफ ही इस्तेमाल कर रहा था। सीरस अब अपने दोस्त श्रीधरन के पास जाता है और उससे रिक्वेस्ट करता है कि वो कोर्ट में गवाही दे कि वो लेटर मैंने अपनी मर्जी से नहीं लिखा था। श्रीधरन उससे कहता है कि अब ये मामला पब्लिक इशू बन चुका है और मेरी फैमिली से कोई भी कभी भी कोर्ट कचहरी नहीं गया, तो अब सब कुछ तुम्हें ही अकेले भुगतना पड़ेगा। अब हम देखते हैं कि दीपू के दोस्त के पास एक वीडियो आता है। ये वही वीडियो था जो सीरस के रूम में घुसकर शूट किया गया था और अब सब जगह वायरल हो रहा था।
दीपू इस वीडियो को देखता है, तब हमें दिखाया जाता है कि वो दो आदमी किस बदतमीजी के साथ अंदर घुसे और फिर सीरस और उसके साथी को बेरहमी से मारने लगे। दीपू तभी रिक्शा वाले की शक्ल देखता है और सोचता है कि शायद इससे ही कुछ पता चल पाएगा, तो वो उसे ढूंढने निकल जाता है। दीपू को पता चलता है कि उस रिक्शे वाले का नाम इरफान है, तो वो उसी के घर उससे पूछताछ करने चला जाता है, लेकिन वहाँ उसे वो नहीं मिलता, बल्कि वहाँ के लोकल लोग ही उसे मारने पीटने लग जाते हैं। अब कोर्ट का सीन आ जाता है, जहाँ हम देखते हैं कि प्रोफेसर सीरस बता रहे होते हैं कि उस रात न्यूज हंड्रेड चैनल के दो आदमी मेरे घर में घुस आए और मुझे और मेरे फ्रेंड को मारते हुए वीडियो बनाने लग गए। मैंने जब पूछा तो वो बोले कि सोसाइटी से कंप्लेन आई थी कि तुम सोसाइटी में गंदा कांड करते हो। उसके बाद उन लोगों ने हमें नग्न अवस्था में खड़े करके अजीब अजीब पोज में हमारी फोटोज भी निकाली। ये सब घिनौना काम चल ही रहा था कि तभी यूनिवर्सिटी के चार प्रोफेसर्स वहाँ पर आ गए और मुझे वहीं खड़े होकर घूरने लगे और उन्होंने भी मेरे कपड़े वापस नहीं किए। उसके बाद वो लोग उन दो आदमियों को एक अलग कमरे में ले गए और उनके बीच कोई बातचीत हुई। फिर उसके बाद वो दोनों आदमी चले गए। थोड़ी देर बाद एक प्रोफेसर मेरे सामने आए तो उन्होंने कहा कि जो वीडियो टेप बनी है वो मेरे पास है और ये कहीं भी नहीं जाएगी और ये खबर बाहर नहीं निकलेगी। लेकिन अगले ही दिन हर लोकल न्यूज़पेपर में मेरे फोटो के साथ ये कहानी छाप दी गई और फिर मुझे सस्पेंड भी कर दिया गया। अब हम देखते हैं कि दीपू देर रात तक अपने ऑफिस में ही काम कर रहा होता है। तभी उसकी सीनियर वहां पर आती है और थोड़ी देर के लिए ब्रेक लेने को कहती है। उसकी सीनियर उसे छत पर ले जाती है जहां पर ज्यादा रोशनी नहीं थी और कोई भी आता जाता भी नहीं था। वो अपने साथ मदिरा की बोतल लेकर आई थी। फिर दोनों ही लोग अपने काम की टेंशन भुलाने के लिए मदिरा पान करना शुरू कर देते हैं। धीरे धीरे उन दोनों के बातों के बीच एक मोमेंट सा बनने लग जाता है और फिर मौके के दस्तूर को देखते हुए उन दोनों के बीच एक आकर्षण सा पैदा होने लग जाता है और उस आकर्षण के बीच उनमें करीबियां भी बढ़ जाती हैं और फिर वो एक दूसरे के होठों का स्वाद लेने लग जाते हैं। उसी बीच हमें एक और सीन दिखाया जाता है जहां प्रोफेसर सीरस इरफान के साथ बहुत ही गहरी गुफ्तगू कर रहे थे। इन दोनों सीन को इस तरह इसलिए दिखाया जाता है ताकि ऑडियंस को पता चले कि जैसे दीपू और उसकी सीनियर में कोई प्यार नहीं था, लेकिन एक मोमेंट बन गया और उनमें ज्वाला भड़क गई। वैसे ही सीरस और इरफान के बीच भी ऐसा ही कुछ था, तो ये भी उतना ही नॉर्मल है जितना नॉर्मल दीपू और सीनियर का करीब आना है। अब अगले दिन हम देखते हैं कि न्यूज में खबर चल रही होती है कि इलाहाबाद कोर्ट ने प्रोफेसर सीरस के फेवर में फैसला सुनाया है और सीरस केस को जीत गए हैं और अब उनका सस्पेंशन भी रोक दिया गया है। ये खबर सुनकर दीपू काफी ज्यादा खुश होता है क्योंकि इस न्यूज को सही से सभी के सामने लाने में उसका ही हाथ था। रात में दीपू प्रोफेसर सीरस को फोन करके केस जीतने की बधाई देता है और उनका इंटरव्यू लेने के लिए भी कहता है। प्रोफेसर सीरस कहते हैं कि मैं तुम्हें फोन पर तो इंटरव्यू नहीं देने वाला है, इसके लिए तुम्हें मुझे मिलना होगा और अब हम मेरे यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट में ही मिलेंगे।
प्रोफेसर दीपू से कहते हैं कि तुम बहुत अच्छे लड़के हो और इतना कहने के बाद वो गुड नाइट बोलकर फोन रख देते हैं और फिर से सो जाते हैं। अब अगले दिन हम देखते हैं कि आम दिनों की तरह दीपू कहीं पर रिपोर्टिंग कर रहा होता है, तभी उसके पास एक मैसेज आता है। उस मैसेज को पढ़ते ही उसकी आंखों से आंसू बहना शुरू हो जाते हैं और वो अपने इमोशंस को बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं कर पाता और फूट फूट कर रोने लग जाता है। हमें पता चलता है कि प्रोफेसर सीरस की मौत हो गई है। प्रोफेसर केस तो जीत गए थे लेकिन अपनी जिंदगी से हार गए थे और अपनी जीत का जश्न मनाने के लिए रह ही नहीं गए थे। तभी हमें एक सीन दिखाया जाता है कि जब रात में प्रोफेसर सीरस सोने जा रहे थे तब उन्हें अपने रूम में किसी के होने की आहट सुनाई दी थी। इसके बाद स्क्रीन पर लिखा आता है कि प्रोफेसर सीरस के खून में जहर के अवशेष पाए गए थे और ऐसा माना जाता है कि उन्हें किसी ने जहर दिया था। इसका मतलब कि प्रोफेसर सीरस अपनी मर्जी से नहीं मरे थे बल्कि उन्हें किसी और ने मार दिया था क्योंकि वो उस केस को जीत गए थे। और इसी सच्चाई के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये कहानी बिल्कुल सच्ची घटना पर आधारित है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में रामचंद्र सीरस नाम के एक मराठी प्रोफेसर थे जिनके साथ ये घटनाएं हुई थीं और जब वो केस जीत गए तो उसके अगले ही दिन मरे हुए पाए गए। प्रोफेसर सीरस के साथ जो भी हुआ था ये तो पक्का है कि यूनिवर्सिटी के बड़े प्रोफेसर्स की इसमें बड़ी साजिश थी और उनके गे होने का उन लोगों ने गलत तरीके से फायदा उठाया और उन्हें बदनाम कर डाला ताकि जिस पोजीशन में प्रोफेसर सिराज थे उस जगह से वो हट जाएं। जैसा कि मूवी में बताया गया है कि यूनिवर्सिटी में पॉलिटिक्स ने जगह ले ली थी तो उसी राजनीति का शिकार प्रोफेसर सीरस भी हो गए थे और इस राजनीति ने इतना बड़ा रूप ले लिया था कि उसने प्रोफेसर सीरस की ही जान ले ली थी। अभी हाल ही में मैंने चंडीगढ़ करे आशिकी नाम की मूवी एक्सप्लेन करी थी जिसमें कि बताया गया था कि कैसे ट्रांस गर्ल को कितनी मुसीबतें झेलनी पड़ती हैं और सोसाइटी उनके साथ कैसा व्यवहार करती है। तो जो बातें मैंने उस मूवी में कही वही सारी बातें इस केस में भी लागू होती हैं कि सोसाइटी अब भी तैयार नहीं है इस कम्युनिटी को एक्सेप्ट करने के लिए और अभी बहुत साल लगने वाले हैं इस बदलाव को पूरी तरह से आने में। अब इस मूवी की बात करें तो ये मूवी वो लोग बिल्कुल भी नहीं देख पाएंगे जो एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए देखते हैं, लेकिन अगर आपको रियल आर्ट ऑफ सिनेमा देखना है तो इस मूवी को जरूर देखिएगा और तब आप समझ पाएंगे कि हाँ बॉलीवुड में भी अच्छी मूवीज बनती हैं लेकिन हमेशा अंडररेटेड ही रह जाती हैं। इस मूवी को बनाने में 11 करोड़ लगे थे और कमाई सिर्फ 4 करोड़ ही हो पाई थी। इसका मतलब ये है कि मूवी बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुई थी और जो मैसेज ये मूवी पब्लिक को देना चाहती थी वो पब्लिक तक पहुंचने में फ्लॉप हो गया था। एक्टिंग की बात करें तो इस मूवी को आप Manoj Bajpayee की बेहतरीन अदाकारी को देखने के लिए भी देख सकते हैं क्योंकि उन्होंने जिस तरह से प्रोफेसर सीरस का रोल निभाया है वो आपके मन में बैठ जाएगा और आप उसके हर दुख और हर फीलिंग को समझ पाएंगे। और यही एक एक्टर की असली पहचान होती है कि वो कैरेक्टर की फीलिंग को ऑडियंस को फील करा ले जाए। वहीं Rajkummar Rao की बात करें तो उनका इस मूवी में ज्यादा बड़ा रोल नहीं था लेकिन जितना भी था उन्होंने अपने रोल को अंत तक काफी अच्छे से निभाया है। यहाँ हमें इन बातों का ध्यान रखना होगा कि हमें क्लियरली ये नहीं बताया गया कि रिक्शा वाला लड़का इरफान क्या वो भी प्रोफेसर सीरस को पसंद करता था या नहीं, कोर्ट में एक बात भी छिड़ी थी कि प्रोफेसर सीरस उसे पैसे देते थे संबंध बनाने के लिए, तो इस चीज को भी क्लियरली नहीं बताया गया। और यहाँ हम समझ सकते हैं कि एक रिक्शा वाला कितने पैसे कमा पाता है, तो जाहिर है कि उसे पैसे की जरूरत होती ही होगी। क्योंकि यहाँ एक ये भी बात समझ में आती है कि इरफान उन गुंडों से मिला हुआ था, क्योंकि उस रात आखिरी में वही रूम के अंदर घुसा था, तो हो सकता है कि उसी ने कमरा खुला छोड़ दिया। तो पैसों के लिए और शायद अपनी कम्युनिटी का साथ देने के लिए उसने अपने साथी को ही धोखा दे दिया था। ऐसे ही कई बातें हैं जो क्लियरली बताई नहीं गई और अगर हम ध्यान से सोचें तो हमें काफी कंफ्यूज करती हैं। इस मूवी का फ्लॉप होने का मतलब ये है कि ये कहानी बस उन्हीं तक पहुंची जो इन चीजों को समझते हैं। ये कहानी उन तक कभी पहुंची ही नहीं जिन्हें वाकई में समझना चाहिए। इसके दो बड़े रीजंस ये हैं कि आज के टाइम में सबको सब कुछ फटाफट देखना है, कोई भी चीजों को रुक कर महसूस करना ही नहीं चाहता, ना ही समझना चाहता है, बस सबको सब कुछ शॉर्ट में चाहिए। आगे चलकर ये आदत अब और भी बुरी होने वाली है, क्योंकि अब हर किसी को एंटरटेनमेंट बस तीस सेकंड में ही चाहिए होता है। आखिर में मैं आपको यही कहूंगा कि ऐसे ही कई मूवीज हैं जिन्हें आपने कभी शायद ही देखा होगा या नाम भी सुना होगा, तो मैं कभी कभी ऐसे ही कुछ अच्छी मूवीज की एक्सप्लेनेशन भी ले आया करूंगा ताकि आप अच्छे सिनेमा से भी रूबरू होते रहें। अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो इसे जी फाइव ऐप पर देख सकते हैं और मुझे उम्मीद है कि अगर आप अंत तक इस मूवी के साथ बने रहे तो आपको ये मूवी बेहद पसंद आएगी। तो ये था एक्सप्लेनेशन Aligarh movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और नमस्ते।